नमस्कार, welcome back to our own channel. आप देख रहे हैं डाइटिशियन लक्ष्मी dpharma Vineet और मैं हूं आपकी अपनी dietitian and master of pharmacy Lakshmi Yadav. हमारे इस चैनल पर हम बात करते हैं फूड्स, medicine, प्रोडक्ट रिव्यू और डाइट प्लान के बारे में। तो अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो kindly subscribe our channel and share with your friends and family.
Doctors की हैंडराइटिंग बड़ी अजीबो-गरीब होती है, कुछ लोगों को समझ आती है, कुछ को नहीं। लेकिन आज के इस वीडियो को देखने के बाद आप डॉक्टर की लिखी हर एक बात समझ जाएंगे। आपके prescription में जो भी आपके डॉक्टर्स लिखते हैं वो आप समझ जाएंगे। तो चलिए देखते हैं कि आखिर आपके डॉक्टर्स ऐसे कौन सी लैंग्वेज, ऐसे कौन से संकेत लिखते हैं आपकी दवा और medicine के बारे में।
आज हम most common Latin R X terms देखने जा रहे हैं। सबसे पहला है एसी मतलब बिफोर मील, आपके खाना खाने के पहले। पीसी मतलब आफ्टर मील, आपके खाने के बाद आपको ये medicine लेनी है। ओडी का मतलब है वंस इन अ डे, दिन में एक बार। बीडी का मतलब है ट्वाइस इन अ डे, दिन में दो बार। आपको ये medicine दिन में दो बार लेनी है। ऐसे ही टीडीएस का मतलब है दिन में तीन बार आपको वो medicine लेनी है। नेक्स्ट है क्यूडी, यानी कि दिन में चार बार आपको ये medicine लेनी है। एसओएस का मतलब होता है जब आपको ज़रूरत हो, जैसे फीवर आता है तब डॉक्टर कहता है कि जब आपको फीवर हो तभी ये medicine लेनी है। इसका मतलब है एसओएस, वहाँ उस दवा के आगे, उस medicine के आगे एसओएस लिखा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगर जीटीटी लिखा हुआ है तो एज ए ड्रॉप्स, ड्रॉप्स का नाम लिखा होगा और उसके सामने जीटीटी लिखा होगा। पीओ का मतलब है बाय माउथ, आपको मुंह से लेनी है। एच का मतलब है आफ्टर एन आवर, अगर वहाँ टू एच लिखा है तो after two hour, three H लिखा है तो after three hour. B T या एच एस लिखा हुआ है मतलब बिफोर स्लीप। बी बी एफ लिखा हुआ है मतलब बिफोर ब्रेकफास्ट, आपके नाश्ते के पहले लेनी है। इसके साथ ही क्यू डी लिखा हुआ है मतलब एवरी डे और क्यू एच लिखा है मतलब एवरी आवर, मतलब कि हर घंटे के बाद आपको वो medicine लेनी है। इसके अलावा कुछ नॉर्मल टर्म्स हैं जैसे कैप मतलब कैप्सूल, टैब मतलब टैबलेट, एस वाई पी मतलब सायरप, इंजेक्शन के लिए आई एन जे और आई वी का मतलब है इंट्रावीनस। इसके साथ ही इंट्रा मस्कुलर को आई एम से जो है संकेतित करते हैं। एस टी ए टी का मतलब है इमीडिएटली, जल्द से जल्द, और ए एम पी का मतलब है as a injection form, as a ampoule of injection. ये मोस्ट कॉमन टर्म्स थे जो prescription में यूज़ किए जाते हैं। आई होप आप सबको ये जानकारी अच्छी लगी हो। इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए। वैक्सीनेशन ज़रूर करवाइए। टेक केयर एवरीवन। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। नमस्कार।